अगर आप क्रिस्मस दे सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे हैं तो यह खबर आपके लिए बेहत जरूरी है क्योंकि क्रिस्मस दे पर केक और पेस्ट्री के भरमार रहती है ऐसे में फूर्ड विभाग ने गाजियाबाद में चापी मारी की है और उनके सेंपल भरे हैं ताकि सिंथेटिक कलर क्रीम और उसमें होने वाली मिलावट पर रोक लगाई जा सके सर क्रिस्मस डे नज़्दीक है और चौकलेट पेस्टी मार्किट में खुब भिकरी है क्योंकि चौकलेट और पेस्टी का ही ये तोहार होता है फूड विभाग की तरब से कुछ कारवाई की गई थी चौकलेट और पेस्टी और केक के को लेकर क्या थी पूरी कारवाई प्लॉक्त कराने है जो एक विश्यस अभ्यान चलाई जा रही है जो बीस दिसंबर से लेके पचीश तक चले गई इसी करम में पांच टीम बनाई गई है और कल तक टोटल तईस नमूने इसे बैक्री से संबंदित लिए गया है किस चीश के नमूने लेके गया है जैसे के के लिए गया है और फैक्ट्रियों में भी छापे मारी गई और वहां जो रौ मेटेरियल मिला उसका रौ मेटेरियल का नमूना लिया गया खास करकर इस वात को ध्यान रखा गया है कि केक बनाने में जो जो सामगरी उपलब्द होती है तो मैनिफेक्ट्रिंग यूनिट से जहां भी नमूना लिया गया है और उनके रौ मेटेरियल का भी नमूना लिया गया है अच्छा इस परकार की जो खात समगरी मार्केट में बिखती है केक यो फेस्टिस क्या यह स्वास्त के लिए हनीकारक होती है अगर जिस परकार से और पर यह एक्ट के आप से भी परिमीटेट है डिफाइंड लगाई जाती है जो फाइंड क्रीम फोरी मातरा में तक तो ठीक है लेकिन अधिक मातरा में खाने से अगर्णूशान होगा इसके कभी कोई सिकायत मिली है कि इस परकार से पेस्टी और केक यह बड़े केक जो हो सब्सक्राइब करें और जहां से भी कहीं से कुछ इकाइद मिलती है उस पर ततकाल जो हम लोग जाम देते हैं